सभी को नमस्कार। पीएमएफएमई योजना के तहत Indian Institute of Food Processing Technology विभिन्न हितधारकों को क्षमता निर्माण और प्रशिक्षण प्रदान करता है। इस सेशन में हम आइसक्रीम निर्माण का प्रदर्शन करेंगे। पोषण के दृष्टिकोण से आइसक्रीम खाद्य ऊर्जा का और फैट में घुलनशील विटामिन डी का उत्तम स्रोत है और थायमिन, राइबोफ्लेविन और नियासिन का एक अच्छा स्रोत है। मिक्स सामग्री का मिश्रण। चुने गए इंग्रेडिएंट्स और चुनी गई फॉर्मूलेशन की रेसिपी के आधार पर इंग्रेडिएंट्स को लिया जाता है। फिर इंग्रेडिएंट्स को तोला जाता है और एक साथ मिलाया जाता है, जो आइसक्रीम मिक्स के रूप में जाना जाता है। मिक्स की पाश्चराइजेशन। मिक्स को फिर 30 मिनट के लिए उनहत्तर डिग्री सेल्सियस पर या 25 सेकंड के लिए 80 डिग्री सेल्सियस पर पाश्चराइज किया जाता है। उसके लिए उत्पाद को वैट में कम से कम उनहत्तर डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है और पाश्चराइजेशन के लिए 30 मिनट तक रखा जाता है, जो रोगजनक बैक्टीरिया के विनाश के लिए आवश्यक है। रोगजनकों के विनाश को सुनिश्चित करने और बैक्टीरिया की गिनती को अधिकतम सौ हज़ार प्रति ग्राम तक कम करने के लिए गर्म करना काफ़ी गंभीर होना चाहिए। मिक्स का होमोजेनाइजेशन। मिक्स का होमोजेनाइजेशन पाश्चराइजिंग तापमान पर होना चाहिए। किसी भी दिए गए प्रेशर पर ज़्यादा तापमान फैट ग्लोब्यूल्स को तोड़ने में अधिक सक्षम है और यह फैट के जमाव और मोटे कणों आदि को कम करता है। किसी भी एक प्रेशर पर होमोजेनाइजेशन करने की सलाह नहीं दी जा सकती, जो सभी परिस्थितियों में संतोषजनक परिणाम देगा। मिक्स में जितना ज़्यादा फैट और जितने ज़्यादा कुल ठोस पदार्थ होंगे, प्रेशर उतना ही कम होना चाहिए। मिक्स की एजिंग करना। यह मिक्स कम से कम शुरू में चार घंटे के लिए या रात भर के लिए रखा जाता है। एजिंग रोधक या फ्रिज स्टोरेज टैंक में की जाती है। मिक्स को जितना संभव हो बिना जमने से कम से कम तापमान बनाए रखा जाना चाहिए, पाँच डिग्री सेल्सियस या इससे कम। एजिंग टैंक में रात भर की गई एजिंग से आमतौर पर सर्वोत्तम परिणाम मिलने की संभावना है। आइसक्रीम को जमाना और व्हिपिंग करना। मिक्स प्रोसेसिंग के बाद मिक्स को एक फ्लेवर टैंक में डाला जाता है, जहां किसी भी तरल फ्लेवर, फलों की प्यूरी या रंगों को मिलाया जाता है। इसके बाद मिक्स गतिशील जमने की प्रक्रिया में प्रवेश करता है, जो पानी के हिस्से को जमा देता है और जमे हुए मिक्स में हवा भर देता है।
पैकेजिंग और हार्डनिंग करना। वायु कण जुड़ जाने के बाद आइसक्रीम को पैक किया जाता है और इसे ब्लास्ट फ्रीज़र में माइनस तीस डिग्री सेल्सियस से माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस तक रखा जाता है। हार्डनिंग में ब्लास्ट फ्रीज़र में पैक किए गए उत्पादों को स्थिर रखना शामिल है। आत्मनिर्भर भारत अभियान अंतर्गत PMFME scheme. Ministry of Food Processing Industries ने राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सरकारों के साथ साझेदारी में अखिल भारतीय केंद्र प्रायोजित Prime Minister Formalisation of Micro Food Processing Enterprises scheme का शुभारंभ किया है। पीएमएफएमई योजना, दिशा निर्देश और विभिन्न फूड प्रोसेसिंग प्रदर्शन वीडियोस और डीपीआर के बारे में जानकारी के लिए कृपया हमारी वेबसाइट के लिंक पर जाएं। आप जी का धन्यवाद।